मिथून राशी वालों के लिए अपनी कारे को सुचारू रूख से चलाने के लिए हमेशा समस्या आपसे खिरा रहना पड़ता है क्योंकि मिथून राशी वाले महनत तो करते हैं और उनसे लोग परसंचित भी रहते हैं लेकिन वह अगर काम में अगर किसी हाठ डालते हैं तो कभी-कभी सफलता भी मिलते हैं और कभी-कभी राशी अक्सर दिखा जाता है कि दोनों ही चीजे एक ही सिक्क्य के पहलू है क्योंकि सफलता भी और हनी भी दोनों ही आपके हिसी क्योंके पहलों माने जाते हैं लेकिन कभी-कभी ऐसा होता है कि मिधुन रशी वाले हमेशा काम तो सचरूरूरूप से करते हैं लेकिन बाधाओं के साथ अगर किसी काम को शुरू कर रहे हैं तो उसमें यदि बाधाई आ रही हैं तो आपका काम बिलकुल भी सही तरीके से नहीं हो पाता है यदि आपके जीवने भी ऐसी ही कुछ समस्या हैं तो आप गणिश भगवान के रुद्राक्ष को अपने पास रखे हैं क्योंकि वह आपका लखी चाम हैं यदि आप लखी चाम के कारण आपने पास गड़े शुद्राक्षते हैं तो वह आपके कारे में कभी विविद्र नहीं डालेंगे साथ ही आपके जीवन में खुशाली कराएंगे यदि आप चाहते हैं कि आपके जीवन के सारी समस्याएं का समाधा जंदी हो जाए और आपको सफलता मिले चाहे वे केरियर हो या फिर बढ़ाई हो यदि आप स्टुडेंट हैं और आप बढ़ते हैं और आपको बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम हो रही है क्योंकि आपको याद नहीं होता है या फिर आपको किसी पड़ाई से रिलेटेड ही कोई प्रॉब्लम शुरू हो जाती है तो उसके लिए जरूरी है कि आप गणिश पगवन का रुद्राक्ष रखें अपने बास रखें या फिर आप गले में भी अपने रुद्राक्ष पुटा सकते हैं ऐसा करने से हमेशा सारी समझ चाहें तूर हो जाती है रुद्राक्ष ऐसा होना चाहिए जो तिखे ऐसा ना हो कि आप उसे छुपा कर रखें हमेशा अपनी रुद्राक्ष को ऐसी जगा ही रखें ताकि वह हर किसी के नजर में आए ऐसा करने से आपके काम में आने वाली बादाइं अपने आपी तूर होने लगेंगे और आपको सारी सफ़ताइं आसानी से मिल चाहेंगे तो ये हैं मिधुनाशी वालों के ही लिए गणिश पकवान के रुद्राक्ष सबसे ज़्यादा पैने फिट रहेंगे और लखी चाम भी है अगर आप मिधुनाशी वाले चाहते हैं कि आपको कोई बादा ना हो तो आप इसका इस्तिमाद जरू करें मेरे इस वीडियो को लाइच शेर और सबस्क्राइब करना ना भूलें